नमस्कार, स्वागत है आपका News उनसठ में। मैं हूं आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
मध्य प्रदेश लगातार उपलब्धियां हासिल कर रहा है, यह गौरव का विषय है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में पहला स्थान प्राप्त करने के बाद मध्य प्रदेश के एम एस एम ई विभाग को मिला पुरस्कार। केंद्र सरकार से एम एस एम ई के विलंबित भुगतानों के निराकरण के लिए स्ट्रांग रिकवरी प्रोसीजर हेतु एक्सीलेंस अवार्ड मिला है। मैं एम एस एम ई विभाग की इस उपलब्धि के लिए बहुत बधाई देता हूं। सी एम शिवराज सिंह चौहान का बयान। मध्य प्रदेश लगातार उपलब्धियां हासिल कर रहा है, यह गौरव का विषय है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में पहला स्थान प्राप्त करने के बाद मध्य प्रदेश के एम एस एम ई विभाग को केंद्र सरकार से एम एस एम ई के विलंबित भुगतान निराकरण के लिए स्ट्रांग रिकवरी प्रोसीजर हेतु एक्सीलेंस अवार्ड मिला है। मैं एम एस एम ई विभाग के इस उपलब्धि के लिए बहुत बधाई देता हूं। सामाजिक क्षेत्रों में लगातार हमारे कई लोग समाज सेवा के नए प्रतिमान कर रहे हैं। Bhopal के बी एच ई एल से रिटायर कर्मचारी आशुतोष लछवानी तिहत्तर साल की उम्र में हृदयराम नगर में संत जी की कुटिया के पास रहते हैं। सादगी से भरी जीवन शैली में रहते हैं। इन्होंने करियर गाइडेंस के लिए उल्लेखनीय काम किया है। इनके प्रशिक्षण से कई लोग डॉक्टर, इंजीनियर और कंपनी सेक्रेटरी बने। लक्ष्मण जी ने पिछले चालीस साल से अभावग्रस्त बच्चों के लिए शिक्षण शुल्क और शिक्षण सामग्री जुटाने का काम किया है। बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। ऐसे ही एक और शिवा के जुनून का पर्याय है। बालाघाट जिले के समस्त क्षेत्र अधिकारी सीता के रूप में वे गांव में युवाओं के लिए लाइब्रेरी चला रही है। यह लाइब्रेरी वन विभाग के अनुपयोगी कमरों में संचालित हो रही है और गांव के आसपास के युवा यहाँ पढ़ाई करते हैं। यहाँ हर तरह की उपयोगी किताबें, समाचार पत्र और व्यक्तियों की जानकारी भी दी जाती है। मैं सीता जी को वन और वन्य प्राणियों की सुरक्षा के अतिरिक्त युवाओं को शिक्षित करने के अभियान के लिए हार्दिक बधाई देता हूँ। Bhopal से News उनसठ के लिए आदिल खान की रिपोर्ट।
अभावग्रस्त बच्चों के शिक्षण के लिए शिक्षण शुल्क और शिक्षण सामग्री जुटाने का काम किया है। मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। ऐसे ही एक और सेवा का जुनून देखने मिला हमें बालाघाट जिले में। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के समनापुर बफर जोन में पदस्थ वन परिक्षेत्र अधिकारी सीता जमरा गांव में युवाओं के लिए निःशुल्क लाइब्रेरी चला रहे हैं। ये लाइब्रेरी सर्व सुविधायुक्त कमरों में नहीं, वन नाकों और अनुपयोगी कमरों में संचालित हो रही है और हर गांव के आसपास के पच्चीस पच्चीस युवा इस लाइब्रेरी में आकर रोज पढ़ते हैं। हर तरह की प्रतियोगी परीक्षा संबंधी किताबें, समाचार पत्र, अर्धशासकीय विभागों की रिक्तियां संबंधी जानकारी यहाँ पर उपलब्ध रहती है। मैं सीता जमरा जी को वन और वन्य प्राणियों की सुरक्षा के अतिरिक्त युवाओं को शिक्षित करने के इस अभियान के लिए हार्दिक बधाई देता हूं। भुगतानों के निराकरण के लिए सूक्ष्म और लघु उद्यम फैसिलिटेशन काउंसिल काउंसिल को स्ट्रांग रिकवरी प्रोसीजर एवं प्रकरणों के त्वरित निराकरण के लिए M S E F C excellence award दो हज़ार बाईस प्रदान किया गया है। मैं एम एस एम ई विभाग को इस उपलब्धि के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। सामाजिक क्षेत्रों में लगातार हमारे कई लोग समाज सेवा के नए प्रतिमान गढ़ रहे हैं। Bhopal के बी एच ई एल से रिटायर कर्मचारी आसुदो लछवानी, तिहत्तर साल की उम्र है उनकी, और हिरदाराम नगर में संत जी की कुटिया के पास ही रहते हैं। सादगी से भरी जीवन शैली, लेकिन इन्होंने कैरियर निर्माण के लिए अनेक नौजवानों का मार्गदर्शन किया। इनके मार्गदर्शन से कई doctor, engineer, chartered accountant, company secretary के रूप में आज कई मित्र प्रतिष्ठित संस्थानों में सेवाएं दे रहे हैं। बोलने की दुकान है, झूठ परोसने की दुकान है। अब वो मेरे बारे में कुछ कहते रहे, मैंने आपत्ति नहीं की, लेकिन कल कमलनाथ जी ने राज्यपाल जी के अभिभाषण पर अशोभनीय टिप्पणी की है और उन्होंने झूठ बोलने का आरोप लगाया है। राज्यपाल संवैधानिक पद है, कम से कम संवैधानिक पद पर बैठे सम्मानीय राज्यपाल जी के बारे में ये कहना है कि उनसे झूठ बुलवाया, ये लोकतंत्र की गरिमा गिराने का काम है।
अब झूठे वादे आप करो, सवाल पूछे तो उत्तर ना दो, और फिर चीजें गोलमोल करने के लिए दूसरों पर झूठ बोलने का आरोप लगाओ। ये कांग्रेस की शैली है। लेकिन आज मैं फिर पूछ रहा हूं, आप कितने झूठ बोलते हैं? आपने कहा था, वचन दिया था कि संभाग स्तर पर कन्याओं के लिए आवासीय खेल स्कूल खोले जाएंगे।
इस Khabar पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।